हेलो welcome जी, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Radha home tricks. ये तो आप जानते ही हैं सब। तो आज मैं कर रही हूँ घर के कुछ साफ़ सफाई वाले काम। कई दिन से घर की साफ़ सफाई चल रही है। इसके बाद भी कुछ वीडियोज में आपको मैं दिखूँगी साफ़ सफाई करते हुए ही। और आज जब मैं आपके साथ शेयर करूँगी एक बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी की रेसिपी। चलो वो तो हम बाद में करेंगे, तो तब तक मैं आपसे थोड़ी सी बातें कर लेती हूँ। तो ये बातें हैं ये कि जैसे कई बार कोई मेरे घर में आता है तो बोलते हैं कि भाई अच्छा साफ़ रखते हो घर को, लेकिन कुछ लोग ऐसा सोचते हैं कि मैं काम वाली रखती हूँ तो उसकी वजह से घर साफ़ रहता है। तो अब आप बताओ, क्या काम वाली पंखे साफ़ कर जाती है? क्या काम वाली बाकी चीज़ें करती है? उसको वो वही काम करती है जितने आप उसको पैसे देते हो। इसके अलावा वो एक तिनका भी इधर से उधर उठा के नहीं रखती है। और ये मेरी काम वाली की बात नहीं है, आप किसी को भी ले लो, वो सब ऐसा ही करते हैं, क्योंकि वो बहुत सारे घर लेके रखते हैं। तो भाई वो ऐसा नहीं कर सकते कि आप ही के घर छः घंटे लगे रहें। अगर आपके घर में उसका एक घंटे का काम है तो वो उतना ही करेंगे, इससे एक्स्ट्रा नहीं करेंगे। तो इसलिए आपको अपना घर खुद ही देखना पड़ता है कि कहाँ गंदा है, कहाँ साफ़ है। और ये ज़रूरी नहीं होता कि आप पूरे काम को एक ही साथ इकट्ठा करके आज ही करना है मेरे को सब कुछ, ऐसा नहीं होता। एक दिन एक काम कर लें, एक दिन एक कर लें, और या एक दिन में आप थोड़ा सा समय इस तरह से डिवाइड करें कि आज मेरे को ये ये हिस्सा घर का पूरा क्लीन करना है। तो जैसे कि आज मैंने पंखे साफ़ किए हैं जितने भी थे, और सब ये जो खिड़कियों में रैलिंग, खिड़कियाँ और ये सब लगे हुए हैं, गिल्ले कपड़े से ये सब साफ़ किए, क्योंकि अगर मैं इन्हें पानी से धो दूँ, एक तो पानी के इन पे सब पे दाग पड़ जाते हैं और फिर धूल निकल नहीं पाती, वो जो गिल्ली गिल्ली सी होके वो यहीं पे चिपक जाती है, फिर वो दरवाज़ों पे बहुत ही ज़्यादा गंदी लगती है। करते तो आप भी सब ऐसे ही होंगे, ये मैं आपको सिखा नहीं रही हूँ, बस मेरा मन था आपसे बातें करने का, तो चलो थोड़ी बातें हो जाएं। और मैंने कैसे अपने घर की साफ़ सफाई की, बस थोड़ा सा ही हो जाएगा। और आप बताइए कि आप सब कैसे हैं? बढ़िया ही होंगे। प्रभु करे आप सबको हमेशा वो बढ़िया ही रखे, क्योंकि सबके भले में ही भला होता है।
और ये आ गई थी गऊ माता, ये रोज़ पानी पी के जाती हैं, आके खड़ी हो जाती हैं। पानी भर के रख दो तो पी लेते हैं, कुछ खाने के लिए हो तो वो भी दे देते हैं, तो खा के चुपचाप चली जाती हैं बेचारी। तो चलिए शुरू कर लेते हैं कटहल की सब्ज़ी बनाना। ये मैंने छील के तैयार कर लिया। इसको आप सरसों का तेल लगा लें चाकू पे भी और हाथ पे भी। तो ऐसे काट लें इसे पतला पतला। इसके बीज बहुत कच्चे हैं, देखो इसका छिलका बहुत सॉफ्ट है। अगर छिलका पक्का होता है तो सारे छिलकों का जो बीज हैं उनका छिलका मैं निकाल के अलग कर देती हूँ, और अगर सॉफ्ट हैं तो ऐसे ही काट लेती हूँ। और काट क्या लेती हूँ, मैं बनाई इसको सेकंड टाइम रही हूँ, क्योंकि हमारे घर में बहुत कम खाते हैं कटहल। ये अब मैंने कहा मम्मी बना लो तो मैं उसके लिए बना रही हूँ। ये मैंने इसके लिए टमाटर, प्याज, अदरक और हरी मिर्च वगैरह ले लिए हैं। इनका मैं पेस्ट बना लूँगी, कुछ कट कर लूँगी। तो चलो अब छोंक देते हैं सब्ज़ी को। मैंने इसमें कढ़ाई रख के इसमें डाल दिया सरसों का तेल। इसमें हम फ्राई करेंगे कटहल को। कटहल को पहले अगर अगर आप फ्राई कर लेते हैं तो वो थोड़ा अच्छा सा हो जाता है, टेस्टी लगता है खाने में। मुझे बहुत ज़्यादा बनाना तो नहीं आता, लेकिन फिर भी कोशिश करती हूँ अच्छा बन जाए। एक बार पहले बनाया था, एक बार आज बना रही हूँ, पर टेस्टी बना बहुत। ये तेल गरम हो गया था तो मैंने इसमें सारे कटहल डाल दिए हैं। इन्हें अच्छे से मैं फ्राई कर लूँगी, थोड़ा गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे तब मैं इसे इसमें से निकाल के अलग रखूँगी। देखो आपको दिख रहा है थोड़ा थोड़ा सा गोल्डन कलर आ गया है इस पर। देखो किनारे गोल्डन हो गए हैं, पता नहीं आपको दिखाई दे रहा है नहीं इसमें फ़ोन में अच्छे से। अब मैं इसको ऐसे तेल को अलग करते हुए इसे निकाल लूँगी इसमें से अच्छे से। तेल मतलब रह तो जाता है, लेकिन फिर भी कोशिश करूँगी कम रहे तेल इसमें। देखो ये इतना तेल बचा है, अगर आपको ज़्यादा लग रहा है तो आप निकाल भी सकते हैं। मैं इसमें सारे में इसे छोंक दूँगी। इसमें मैं कुछ खड़े मसाले डाल रही हूँ, तेज़ पत्ता, काली मिर्च, लौंग और एक बड़ी इलायची, जीरा और हींग भी मैंने डाल दिए हैं। देखो ये चटक गई है लौंग।
अब इसमें मैंने डाल लिए हैं प्याज। कुछ प्याज तो मैंने बारीक काट लिए हैं और कुछ प्याज मैंने लंबी लंबी काटी हैं। मतलब दो प्याज बारीक काटी और दो लंबी लंबी। इसे मैं थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने तक भून लूँगी। और ये खड़े मसाले हम डालते हैं, इसमें इतने अच्छी खुशबू आती है इनसे। मतलब जब भुनता है मसाला, बहुत टेस्टी खुशबू आती है। और आपको गरम मसाला भी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती बाद में। ये मैंने हरी मिर्च, अदरक और टमाटर का पेस्ट बना लिया है मिक्सी में। ये भी मैं इसमें ही डाल दूँगी। अच्छे से इसे चला देंगे। और मेन यही है, इसे हम अच्छे से भुने। इसमें मैं डाल रही हूँ हल्दी, मिर्च, थोड़ा सा ये है किचन किंग मसाला और ये है देगी मिर्च। ये नमक डाल दिया है। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं, जितना आप खाते हैं, तेज़ या हल्का। और इसे अच्छे से मिक्स करके मैं इसे ढक दूँगी ताकि मसाला अच्छे से पक जाए। तीन चार मिनट के लिए ढक दिया है। देखो, कलर कितना प्यारा सा हो गया है। ये एक बार मैं मिक्स मिक्स कर दूँगी इसको। और अब ये हमें और भी पकाना है, अभी पका नहीं है। जब तक मसाले में से तेल ना सेपरेट नहीं हो जाता, तब तक हम इसमें कटहल नहीं मिलाएँगे। क्योंकि जब ऑयल सेपरेट हो जाता है, तभी सब्ज़ी का टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। तो अभी भी मैं इसको दो मिनट के लिए और ढक दूँगी। दो मिनट हो गए हैं। देखो, साइड में तेल देख रहे हैं आप, सब्ज़ी मसाले ने तेल बिल्कुल छोड़ दिया है। ठीक है तो इसलिए अब मैं इसमें कटहल मिक्स कर दूँगी, जो मैंने भून के अलग रखा था फ्राई करके। ये कटहल इसमें डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे इसको। चाहे तो आप इसे ऐसे ही ढक के पका सकते हैं, सूखा ही, लेकिन मैं थोड़ा सा इसमें ना आधा कप पानी डालूँगी कि जिससे मसाला कटहल में अच्छे से मिक्स हो जाए और जले भी ना नीचे से। मीडियम फ्लेम कर दूँगी बिल्कुल। पाँच मिनट के लिए मैं इसे पका लूँगी। तो पाँच मिनट बाद देखिए, पानी बिल्कुल ख़त्म हो गया, बस ऑयल ऑयल चमक रहा है और सब्ज़ी पे, पूरी सब्ज़ी में बिल्कुल इक्वल कलर आ गया है। देखने में इतनी, रियल में देखने में इतनी सुंदर सब्ज़ी लग रही थी, देखने वाला सारी ही खा जाए। और देखो ये गल भी गया है, मैंने हाथ से नहीं दबाया, ऐसे चाकू से आप देखो कितने आराम से कट रहा है कटहल। तो ये कटहल तैयार है अब हमारा बन के रेडी टू सर्व। तो अब हम इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डाल देते हैं।
और गैस कर देते हैं बंद। अब हम इसे कर लेते हैं प्लेटिंग इसकी। तो मैं इसे निकाल रही हूँ एक बाउल में। आप चाहे तो कैसा भी कर लें मतलब जब खाएँ तभी डाल लें। मैं तो थोड़ा सा प्लेटिंग कर रही हूँ कि आप सर्व कैसे कर सकते हैं। वैसे तो मुझे पता है सब जानते हैं, लेकिन मैं कैसे करती हूँ आप ये समझ लिए कि मैं कैसे करती हूँ, यही बस अपना तरीका आपको दिखा रही हूँ। लग रही है ना कितनी खूबसूरत सब्ज़ी कि देखते ही सारी चट कर जाओ पराठे के साथ, रोटी के साथ। तो चलो ये लगा दी मैंने दो हरी मिर्च, थोड़े से पुदीने के पत्ते, ये लेमन स्लाइस, कुछ प्याज के स्लाइस और ये रख दी है सब्जी। इसके ऊपर थोड़ी सी मलाई, ताज़े, बिल्कुल ताज़े दूध वाली, और इसके ऊपर एक धनिया पत्ता। लीजिए, खाने के लिए तैयार है। आप पराठे के साथ, रोटी के साथ इंजॉय करिए इस सब्ज़ी को और कैसी लगी मुझे बताइए। तब तक इंजॉय करिए मेरी वीडियो को। फिर मिलती हूँ अपनी किसी वीडियो में। Bye bye.